आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊं कि कैसे आप अपने किसी भी xiaomi smartphone में dynamic island को इनेबल कर सकते हैं, जो कि बहुत इजी और सिंपल तरीका है। इसके लिए आपको ये वीडियो एंड तक देखना होगा। चैनल पे नए आए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर कहीं से भी पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। अब बात करते हैं कि dynamic island को कैसे आप अपने किसी भी xiaomi smartphone में इनेबल करेंगे। उसके लिए सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फाइल का लिंक मिलेगा। जैसे आप उस फाइल पर क्लिक करेंगे आप आ जाएंगे गूगल प्ले स्टोर पर और यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है dynamic island अर्ली एक्सेस। इसे आपको वन क्लिक में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको कुछ परमिशन वगैरह देना है। इस तरह से टर्न ऑन कीजिए, फिर से ओके कर दीजिए। आप इस पेज पे जंप कर जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है, फिर dynamic island और यहाँ पे इस ऑप्शन को इनेबल करना है। इस तरह से आपको सेलेक्ट करना है, फिर ओके के बटन पे ओके कर देना है। बैक आ जाइए। अब dynamic island इनेबल हो चुका है, लेकिन नोटिफिकेशन वगैरह एक्सेस करने के लिए सबसे पहले नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिए। उसके बाद इसे टर्न ऑन कीजिए, फिर से एक बार ओके कीजिए। आप आ जाएंगे इस पेज पे। उसके बाद dynamic island को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे इस परमिशन को अलाउ कर देना है। फिर से सेलेक्ट कीजिए, ओके कर दीजिए, बैक आ जाइए। अब अगर मान लीजिए आपको इस साइज को मेंटेन करना है यानी कि कस्टमाइज करना है तो यहाँ पे डिस्प्ले पे क्लिक कीजिए। सबसे पहले यहाँ पे इस तरह से सेलेक्ट करना है और इस साइज को अगर आपको बढ़ाना है कुछ इस तरह का तो आप इजीली यहाँ पे कर सकते हैं। प्लस अगर इसके लेंथ को भी आपको बढ़ाना है तो भी आप बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं। सिंपली आपको इस तरह से लेंथ को बढ़ा देना है, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं। तो इसमें से जो भी आपको सेटअप सही लग रहा है आप इजीली इसे सेट कर दीजिए। उसके बाद इस तरह से छोड़ दीजिए। एंड लास्ट परमिशन आपको अलाउ करना है। इसके लिए यहाँ पे dynamic island के ऐप को इस तरह से होल्ड करना है, ऐप इन्फॉर्मेशन पे जाना है, स्क्रॉल डाउन कीजिए, अदर परमिशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जितने भी परमिशन आपको दिख रहा है क्रॉस में, उन सभी परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। इससे आपका कोई भी एरर देखने को नहीं मिलेगा। एंड लास्ट ऑप्शन में आपको एक ही चीज़ रिकमेंड करूंगा, ए पी फोर्टीन वाला थीम को डाउनलोड कर लीजिए, अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई करने के बाद आपके डिवाइस में iPhone 14 वाला थीम सेट हो जाएगा। उसके बाद आपका डिवाइस परफेक्टली dynamic island वाला लुक प्रोवाइड करेगा, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं। तो कुछ इस तरह से आप यूज़ भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं आप नेक्स्ट वगैरह कर सकते हैं, सॉन्ग वगैरह और नोटिफिकेशन वगैरह कुछ कुछ टाइम वर्क करता है, कुछ कुछ टाइम वर्क नहीं करता है। तो इस चीज़ का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा, क्योंकि अभी ये बीटा टेस्टिंग में चल रहा है जो dynamic island वाला एप्लीकेशन है। हो सकता है इसके नेक्स्ट अपडेट में आपको ये सभी चीज़ फिक्स करके दिया जाएगा। तो ये था एक छोटा सा वीडियो कि कैसे आप अपने किसी भी xiaomi smartphone में dynamic island को इनेबल करेंगे। आगे और भी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर कहीं से भी पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा।